आग की एक बरी खबर ज्ञार्खंड के बुकारों से आ रही है ज्ञार्खंड के बुकारों जिला की गांधी निगर ओपी थानाच्षेत्र अंतरगत जेरीडी बैजार के साहू हाडवेर की दुकान सहीत तिनमंजला गोदाम में विशान आग लग गई है तिनमंजला मगोदाम धुदू कर जलने लगी धुएं की लप्तें आस्मान में काले बादल के रुप में पहलने लगी है आग पर काबु पाने के लिए तीन दमकल की गारियों को तेनुगार्ट आईयल गोमियों डिवीसी बुकारों थर्मल से बुलाई गई है आग पर से लगी है फिल्वाल पता नहीं लग पाया है आग से बड़ा नुकसान होने के संभावना है दुकान मालिक बिनोसाव फिल्हाल कुछ भी बताने के इस्तिती में नहीं है ये जो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं ये बुकारों के गांधी नगर ओपी के जरीडी बजार के स चलना लगी है ये जो धुआ है आप देख लीजिए दमकल कर्मी लगातार इस कोसिस में जुटे हैं कि आग पर काबू पाया जा सके अभी तक कितना नुकसान हुआ है इसका आखला नहीं किया जा सका है लेकिन जो लोग बता रहे हैं स्थानी लोगों का ये कहना है कि ये कि इस गुदाम तक पहुचने के लिए फायर कर्मियों ने बरी सिर्ही लगाई है और सिर्ही के सहारे पानी के बहुचारें उस गुदाम के भीतर की जा रही है इस गटना के बाद वहां अस्थानी लोगों की काफी भीर लग गई है दमकल की गारियां लगातार वहाँ पर कोशिस में जूटी हैं कि किसे तरह आग पर काबू पाया जा सके आपको तस्वीर दिखा रहे हैं बोकारो के जरीडी वेजार के साहू हाड़वेयर दुकान की जहां तिनमंजला गोदाम में आग लगी वी है अलगातार फायर करमी दमकल करमी इस कोशिस में जूटे हैं कि नुकसान का कुछ आके लगन भी बताया जाए सकता है कि यह तो कितना था हूँ तो मालिक घर जो दुकान का थी है भी बता पाये हैं क्या कहना है सर दुकान मालिक का इसमें दुकान मालिक का उसका तो हमको फिड़बेक नहीं है अग लग गया का हमको फोन किया तो देखा उ गांदी नेगर के थाना प्रवारी पंकच कच्छप ने बताया कि आग सौट सरक्रिट से लगी है और अभी तक नुकसान का आंकलन नहीं किया जा सका है और दमकल कर्मी लगातार कोशिश में जुटे हैं कि आग पर काबू पाया जा सके बुकारों से खुलासा के लिए ब्रदभूसन दुवेदी की रिपोर्ट